नमस्कार दोस्तों, अभी अभी की सबसे बड़ी और मानवता को शर्मसार कर देने वाली खबर सामने आई है, जहां पर मात्र सातवीं में पढ़ने वाली छात्रा के साथ कथित तौर पर एक सरकारी टीचर के द्वारा दोस्तों छेड़खानी की जाती है। लड़की ने अपने माँ बाप को दोस्तों पूरी आप बीती बताई। आइए जान लेते हैं संपूर्ण जानकारी। साथियों बता दें कि राजस्थान के बूंदी जिले में सरकारी स्कूल के 45 वर्षीय शिक्षक पर सातवीं कक्षा की एक छात्रा से कथित तौर पर छेड़छाड़ करने का मामला दर्ज किया गया है। और दोस्तों आप सभी को पता है कि टीचर को भगवान ईश्वर का रूप दिया गया है और जब दोस्तों जब टीचर ही ऐसे कार्य करेगा तो आखिरकार बच्चे पढ़ने जाएंगे कहाँ। एक पुलिस अधिकारी ने दोस्तों ये जानकारी दी है। अधिकारी ने बताया है कि आरोपी शिक्षक शुक्रवार को नाबालिग छात्रा को कथित तौर पर सुनसान जगह पर ले गया और उसके साथ छेड़छाड़ की वारदात को अंजाम दिया। घर लौटने पर छात्रा ने अपने माता-पिता को आपबीती बताई, जिसके बाद पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस अधिकारी ने बताया कि शिक्षक के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की संबंधित धाराओं और यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण यानी कि जो पॉक्सो एक्ट लगता है अधिनियम के तहत शुक्रवार शाम को मामला दर्ज किया गया है। अधिकारी के मुताबिक आरोपी शिक्षक शनिवार को स्कूल नहीं पहुंचा। पुलिस अधिकारी ने बताया कि अभी तक उसे गिरफ्तार नहीं किया गया है क्योंकि 12 वर्षीय लड़की का बयान दर्ज किया जाना बाकी है। वहीं स्कूल के प्रधानाध्यापक ने बताया कि शनिवार सुबह जब उन्हें इस घटना के बारे में पता चला तो उन्होंने विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों को मामले की सूचना दे दी है। शिक्षा विभाग के एक अधिकारी ने कहा है कि मामले की जांच के लिए एक समिति का गठन किया जाएगा। दोस्तों इस प्रकार के जो अपराध करते हैं उनको कैसी सज़ा मिलनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हर अपडेट सबसे पहले आपको हमारे चैनल पर मिलेगी।